नमस्ते दोस्तों आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है मेरा नाम है अगनी बन्या और इस चानल पे मैं बात करने वाली हैं ब्यूटी रिव्यूज, मेकप टूटोरियल्स एटसेटरा के बारे में अगर आपको ब्यूटी रिलेटेड वीडियो देखना पसंद है तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजे इट वुड मीन सो मच तो में आज के इस वीडियो में हम बात कने वाले हैं जैसा कि आपको टाइटल देखकर पता चली गया होगा लाकमे 9-5 प्राइमिंग माट लिप्स्टिक्स के बारे में अब मैं इन लिप्स्टिक्स के बारे में कहां से आपको बताना शूरू कुरू पहली बात तो यह है कि मेरे पास इस रेंज से 8 लिप्स्टिक्स हैं which is like a lot from one single range मैं जब भी लिप्स्टिक्स खरीती हूँ किसी नई लाँच से या किसी नई क्यातिगरी से तो मैं एक या दो शेड़ी खरीती हूँ पर यह रेंज जो है मुझे इतनी पसंद है everyday wear के लिए कि मैंने 8 लिप्स्टिक्स खरीदी है इस single range से सबसे अची बात यह है कि इस विडियो में मैं यह सारे 8 shades अपने lips पे swatch करके दिखाऊंगी तो आप वहां तक रुकिएगा जरूर उससे पहले मैं कुछ बाते इन lipsticks के बारे मैं आपको बताना चाहते हूँ सबसे पहली बात यह lipsticks available है 44 shades में so right from deep wines and burgundy to bright reds to neutral reds to pink, fuchsia pink, neutral pink, nude pink, nude browns, chocolatey browns, peachy pink, peach shades इस range में आपको सारे तरहके के shades मिलेंगे आपको जिस भी तरहके का shade लगाना पसंद हो आपको इस range में जरूर मिल जाएगा दूसरी बात यह है कि यह lipsticks बहुत ही affordable है 5.99 रुपीज में आपको 3.6 grams of product मिलता है जो की काफी अच्छी-कासी quantity है और अच्छी बात यह भी है कि यह lipsticks जो है बहुत pigmented है तो आपको एक ही swipe में full color intensity मिल जाएगा और एक अच्छी बात मैं आपको बता हूँ यह lipsticks में inbuilt primer है जैसे आप lips को prime करते हैं lip primer लगाके तो आपको lips को prime करने के जरूरत नहीं है यह priming matte lipsticks है इसमें already primer added है जो की एक smooth even finish देता है lips को और बहुती easily smoothly glide हो जाता है और यह matte finish lipstick है आप देख रहे हो मैंने एक shade already लगा रखा है काफी long lasting है मतलब 5-6 hours तो बहुत अराम से चल जाती है और अगर आप कुछ खाएंगे पेंगे तो थोड़ी fade होती है लेकिन आप इसको 5-6 hours से stretch करके 7-8 hours तक भी wear कर सकते हैं और थोड़ा यह lips को stain भी करती है तो ऐसा नहीं है कि lipsticks पूरी fade हो जाएंगे वो रहेंगी आपके lips पे जब तक आप touch up भी नहीं करो तो भी और एक बात यह है कि for a drugstore lipstick I think the packaging is beautiful इतनी lux, इतनी luxurious packaging है इस lipstick की जिब बहुत पसंद है इसकी यह packaging actually मैं आपको बता हूँ यह lipsticks पहले इस तरह की rose gold packaging में आती थी this is the old packaging, this is the new packaging, आप difference देख सकते हो can you see the difference in color, पहले इसका नाम था LAKMEN 9-5 Primer Plus Matte Lipstick अब इसका नाम हो गया है LAKMEN 9-5 Priming Matte Lipstick और मैं आपको बता हूँ यह lipstick इतनी smooth, comfortable and easy to wear है यह आपके lips को बिलकुल भी dry नहीं करेगी जैसे कई matte lipsticks होती हैं जिनको wear करने के बाद आपके lips chat feel होते हैं, dry feel होते हैं जैसे वो आपके lips में से moisture सक कर लेती है, आपको और dry कर देती है इन lipsticks के साथ ऐसा कोई problem नहीं है and that is why यह everyday lipsticks के लिए तो perfect है मतलब उस category में affordable है, long wearing है, lips को dry नहीं करती और आपको क्या चाहिए and yeah, 44 shades में available हैं which is like a lot, right so this is all about these lipsticks and now we are quickly going to move on to swatches I am going to swatch the lipsticks on my hand as well as on my lips तो देखते रहिए I hope आप लोग को आज का यह विडियो पसंद आया होगा यह 9 to 5 priming matte lipsticks मेरी बहुत फेवरिट है और everyday lipstick category में तो definitely number one है यह lipsticks हर popular online retail website पे जैसे कि Amazon, Mintra, Naika पे मिल जाती है और mostly discount पे भी रहती है मैं इन lipsticks को purchase करने का link भी description में डाल दूगी अगर आप चाहो तो यह shades check out कर सकते हो जो shades मैंने आज swatch किये हैं और ऐसे और videos देखने के लिए आप मेरे चानल को ज़रूर subscribe करना और आप और किस तरह के videos देखना चाहते हो या आपकी कोई request या recommendation या suggestion है जो कि जिस तरह के आप videos या tutorials देखना चाहते हो तो मुझे comment box में लिख कर जरूर बताना thank you so much for watching I will see you soon again bye